इलेक्ट्रिक स्कूटर्स पसंद करने वाले लोगों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी। Honda ला रही है सबसे किफ़ायती इलेक्ट्रिक ScooteR U-Go। जी हाँ, बहुत ही कम कीमत में मिलेगा 130 किलोमीटर का ड्राइविंग रेंज। कंपनी ने पिछले साल चीन के सबसे बड़े इलेक्ट्रिक दोपहिया बाजार में लॉन्च होने के कुछ महीने बाद ही भारत में U-Go इलेक्ट्रिक ScooteR का पेटेंट कराया था। कंपनी ने इस स्कूटर का पेटेंट भारतीय बाजार में काफ़ी पहले किया था। बहरहाल ग्वांगझू मोटर्स ग्रुप कंपनी और जापान Honda मोटर द्वारा स्थापित एक joint venture Vyong Honda Motors company के माध्यम से स्कूटर को दो वेरिएंट में पेश किया गया था। अपने खास लुक, बजट, प्राइसिंग और शानदार परफॉर्मेंस के चलते ये स्कूटर चीन के बाजार में काफ़ी मशहूर है और भारत में भी ये जल्द ही लॉन्च होने वाला है। नए स्कूटर की बहुत सारी डिटेल सामने आई हैं जिसके बारे में आज हम आपको बताने वाले हैं, लेकिन वीडियो शुरू करूं उससे पहले एक रिक्वेस्ट है आपसे, हमारे चैनल NJ Hindi को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको आने वाले हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। भारत में इलेक्ट्रिक गाड़ियों का मार्केट तेजी से बढ़ रहा है। कई ऑटोमोबाइल कंपनियों ने इस सेगमेंट में अपने व्हीकल लॉन्च किए हैं। ऐसे में इस Honda इलेक्ट्रिक Scooter को रोजमर्रा की आवाजाही के लिए मिनी टू व्हीलर के रूप में डिजाइन किया गया है। यह 179 सेंटीमीटर लंबा और इसका वजन 83 किलोग्राम है। इसमें बॉडी पैनल पर कुछ ग्राफिक्स के साथ रैप अराउंड डिजाइन है। हेडलाइट क्लस्टर में एक इन्वर्टेड डीआरएल है और हैंडल बार के किनारों पर एलईडी टर्न इंडिकेटर्स हैं। इसके साथ ही एक बड़ा फुटबोर्ड, बैटरी की स्थिति, रेंज, मोड और गति जैसी बुनियादी जानकारी के साथ LCD instrument console, USB charging port, anti theft alarm, 26 litre under seat storage space, tail lights के लिए पीछे की तरफ एलईडी लाइटिंग भी है। इसमें टेलीस्कोपिक सस्पेंशन के साथ 12 इंच का फ्रंट व्हील दिया है। Disc brake system e scooter के फ्रंट में और ड्रम ब्रेक पीछे की तरफ है। चीन में बिक रहे U-Go Scooter के पिछले पहिए का साइज 10 इंच है और सिंगल पीस ब्लैक सीट से घिरे बॉक्सी एलईडी हेडलैम्प के साथ फ्रंट एंड दिया गया है। इस स्कूटर का लुक काफ़ी स्टाइलिश है जो युवाओं को बेहद पसंद आएगा। बैटरी पैक और ड्राइविंग रेंज की बात करें तो इसके दोनों वेरिएंट में 48 वोल्ट लिथियम आयन बैटरी पैक दिया गया है। हालांकि इसका लोअर वेरिएंट अधिकतम 43 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ सकता है। कंपनी ने इसकी स्पीड को लिमिटेड किया है। इसमें रिमूवेबल बैटरी दी गई है और सिंगल चार्ज में ये स्कूटर 130 किलोमीटर तक का ड्राइविंग रेंज देने में सक्षम है। हालांकि ये रेंज आपको सेकेंड बैटरी के इस्तेमाल करने पर ही मिलेगी और इसके लिए आपको सीट के अंदर दिए जाने वाले स्टोरेज स्पेस से समझौता करना होगा, क्योंकि यहीं पर दूसरे रिमूवेबल बैटरी को लगाया जाएगा। इसमें लंबे हैंडल बार के साथ आरामदायक एर्गोनॉमिक्स दिए गए हैं। किनारों पर U-Go वर्डिंग के साथ ब्लैक अलॉय व्हील्स इसके साइड प्रोफाइल को बेहद आकर्षक बनाते हैं।
Honda U-Go telescopic front fork और twin rear shock absorber setup के साथ आता है। ये स्कूटर आगे और पीछे दोनों तरफ़ डिस्क ब्रेक से लैस है और इसके सीट की ऊंचाई 740 मिलीमीटर है और इसमें ब्लूटूथ कनेक्टिविटी और जीपीएस जैसे फीचर्स भी मिलते हैं। कीमत की बात करें तो Honda U-Go का जो मॉडल चीन के बाजार में उपलब्ध है, उसे दो वेरिएंट्स में पेश किया गया था। इसके एक वेरिएंट की कीमत उस वक्त इस उस वक्त सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे युआन चीनी मुद्रा यानी करीब इक्यानवे हज़ार आठ सौ साठ रुपये है। वहीं दूसरे लोअर स्पीड वेरिएंट की कीमत सात हज़ार चार सौ निन्यानवे युआन लगभग छियासी हज़ार एक सौ अठारह रुपये तय की गई थी। यही कारण है कि इसे एक बजट स्कूटर के तौर पर देखा जा रहा है। हालाँकि भारतीय बाजार के अनुसार इसमें यदि कुछ बदलाव किया जाता है तो कीमत में अंतर होना लाजमी है। अब देखना यह है कि इस गाड़ी को बाजार में कितने कीमत में होंडा पेश करने वाली है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।